नमस्कार बच्चों, आज की हिंदी कक्षा में आपका स्वागत है और आज हम जैनेन्द्र कुमार जी द्वारा रचित बाज़ार दर्शन निबंध पढ़ने जा रहे हैं। निबंध पढ़ने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि यह हमारा निबंध दो कक्षाओं में पूर्ण होगा। पहली कक्षा में हम आज आ, कुछ गद्यांश पर हम चर्चा करेंगे, महत्वपूर्ण गद्यांश पर चर्चा करेंगे, पाठ से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदुओं पर चर्चा होगी, लेखक परिचय होगा, पाठ परिचय होगा और शेष हम अगली कक्षा में लेंगे। तो हम आज का पाठ शुरू करते हैं, बाज़ार दर्शन। निबंध पढ़ने से पहले हम लेखक का परिचय जानना चाहेंगे। हिंदी कहानी साहित्य में प्रेमचंद के पश्चात सबसे महत्वपूर्ण कथाकार के रूप में जैनेन्द्र कुमार प्रतिष्ठित हुए। आपने अपनी कहानियों व उपन्यासों के माध्यम से हिंदी में एक सशक्त मनोवैज्ञानिक कथाधारा वैज्ञानिक कथाधारा का आरंभ किया। आपने सरल व अनौपचारिक शैली में समाज, राजनीति, अर्थनीति एवं दर्शन से संबंधित प्रश्नों को सुलझाने की कोशिश की है। आप गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित थे। आप भारत भारती, पद्म भूषण एवं साहित्य एवं साहित्य अकादमी जैसे अनेक पुरस्कारों से सम्मानित भी हुए। आपके द्वारा रचित बाज़ार दर्शन एक मनोवैज्ञानिक निबंध है। बच्चों, आप लोग बाज़ार तो जाते ही होंगे। आपने कई तरह के बाज़ार भी देखे होंगे। सप्ताह में एक बार लगने वाले, गाँव की पृष्ठभूमि पर लगने वाले, हाट, ठेले रेहड़ियों पर लगने वाले एवं ऊँची ऊँची इमारतों में सजी दुकानें, शोरूम आदि, ये सभी आपको अपनी ओर आकर्षित करते हैं। आपके साथ कई बार ऐसा भी हुआ होगा कि आप सजी धजी दुकानों से आकर्षित होकर कुछ ऐसा सामान खरीद लाए होंगे जो आपके काम का नहीं होगा और तब मम्मी की डांट खाने के साथ साथ पछतावा भी सहना पड़ा होगा, क्योंकि मॉल में सजी दुकानें हमें अपनी ओर अनायास ही आकर्षित कर लेती हैं और हम उस आकर्षण से स्वयं को बचा नहीं पाते। और कई बार सिर्फ़ विंडो शॉपिंग से ही दिल बहलाया होगा तो कई बार बाज़ार के प्रति उदासीनता भी दिखाई होगी। कुछ इसी प्रकार के अनुभवों को व्यंग्यात्मक रूप में हास्य अथवा किस्सा गो के रूप में लेखक ने अपने पाठ में इसका परिचय दिया है। तो हम पाठ परिचय जान लेते हैं। बाज़ार दर्शन निबंध में लेखक ने अपने परिचितों एवं मित्रों से जुड़े अनुभवों के माध्यम से यह समझाने का प्रयास किया है कि बाज़ार की जादुई शक्ति मनुष्य को अपना गुलाम बना लेती है। यदि हम अपनी आवश्यकताओं को ठीक ठीक समझकर बाज़ार का उपयोग करें तो उसका उचित लाभ उठाया जा सकता है। इसके विपरीत बाज़ार की चमक दमक में फंसकर हम संतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल होकर सदा के लिए बेकार हो सकते हैं।
अब हम जल्दी से पाठ का सार समझ लेते हैं। पाठ के प्रारंभ में लेखक के मित्र एक मामूली सी चीज़ लेने बाज़ार गए थे। बहुत से बंडल खरीद कर ले आए। पूछे जाने पर सारा दोष पत्नी पर मढ़ दिया और कहने लगे कि यह सब इनकी वजह से खरीदा गया है। लेखक को लगता है कि यह पैसे की गर्मी है, पैसा पावर है। उसे दिखाने के लिए ही इंसान अपनी ज़रूरत से ज़्यादा चीज़ें खरीदता है और व्यर्थ ही इकट्ठा करता रहता है। लोग बाज़ार अपनी ज़रूरत देखकर जाते हैं, यहाँ तक कि अपनी परचेजिंग पावर देखकर चीज़ें खरीदते हैं। बाजारों को आमंत्रित करता है, सजा रहता है और अपनी सजावट से लोगों को अनायास ही अपनी ओर आकृष्ट करता है, जिसे देखकर इंसान ठगा सा रह जाता है और ना चाहते हुए भी वह सारी वस्तुएँ खरीद लेता है जो उसके काम की नहीं होती। लेखक एक अन्य मित्र का उदाहरण देते हुए बताते हैं कि एक दिन वह भी सुबह सुबह बाज़ार गए थे और शाम को लौटे, परंतु जब देखा तो उनके हाथ खाली थे। पूछने पर उन्होंने बताया कि बाज़ार में सब कुछ था, लेकिन मैं कुछ खरीद नहीं पाया, क्योंकि मुझे सब कुछ पसंद आ रहा था। अगर वे कुछ खरीदते और कुछ नहीं खरीदते तो जो नहीं खरीदते उसके लिए उनके मन में एक असंतोष रह जाता। लेखक का मानना है कि बाज़ार में एक प्रकार का जादू है और यह तब असर करता है जब हमारी जेब भरी हो और मन खाली हो, अर्थात सभी सामान ज़रूरी और आराम बढ़ाने वाले प्रतीत होते हैं। लेकिन जब जादू का असर खत्म होता है, तब व्यर्थ में खरीदी गई वस्तुएँ हमें बोझ लगने लगती हैं और आराम की जगह हमारी ज़िंदगी में परेशानी उत्पन्न कर देती हैं। बाज़ार के आकर्षण से बचने का एक ही उपाय है कि बाज़ार जाओ तो मन खाली ना हो और जेब भरी ना हो। जब किसी वस्तु की आवश्यकता हो तभी बाज़ार जाओ। सिर्फ़ खाली मन से बाज़ार में जाकर इच्छा के अधीन होकर ज़बरदस्ती वस्तुएँ खरीद लेना समझदारी नहीं है। लेखक के पड़ोस में एक भगत जी रहते हैं, जो चूरन बेचने का काम करते हैं। वे एक दिन में चूरन बेचकर छह आने पैसे से अधिक नहीं कमाते। उनका मानना है कि छह आना उनकी ज़रूरत है। चूरन बिक जाता है, तब वैसे ही बच्चों में बांटकर घर चले आते हैं। उनके अंदर तृष्णा और संचय की प्रवृत्ति नहीं है। बिके हुए चूरन के पैसों से बाज़ार जाकर जीरा और काला नमक खरीद लाते हैं। उन्हें पता है कि उनकी क्या आवश्यकता है, इसलिए उन पर बाज़ार का जादू नहीं चलता है। बाज़ार की सजावट भी उन्हें प्रकार से अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाती। लेखक का मानना है कि बाज़ार को वही सार्थकता दे पाता है जो अपनी ज़रूरत को पहचानता है। जब बाज़ार में वस्तु की मांग बढ़ जाती है और उसका उत्पादन कम दिखाया जाता है, तब समाज में शोषण, छल कपट आदि भाव पनपते हैं और ऐसे ऐसे में छल कपट सफल होता है। ऐसा बाज़ार मानवता के लिए अभिशाप बन जाता है और ऐसे बाज़ार का जो पोषण करते हैं, वह समाज के दोषी कहलाते हैं।
बच्चों, जैसे आज की स्थिति है, आज आप इस भाव को बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। जब आप लॉकडाउन में घर में बैठे हैं और ऐसे में कुछ ज़रूरी सामान आपको चाहिए और आप मार्केट में जाते हैं तो वहाँ पर आपको जो सामान अपने कम दाम पर या उचित दाम पर मिलता था, आज वह या तो उपलब्ध नहीं है या फिर उसके अधिक दाम मांगे जा रहे हैं। इसी से समाज में छल कपट जैसा भाव पनपता है और समाज में अनैतिकता को बल मिलता है। अब हम पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जान लेते हैं, जैसे प्रमाणित, जिसका अर्थ होता है सिद्ध, मनी बैग, पैसे रखने का थैला, फिजूल, व्यर्थ, आग्रह, खुशामद, अतुलित, अपार, ईर्ष्या, जलन, निरोध, रोकना, विराट, विशाल, तुच्छ, महत्वहीन, दारुण, भयंकर, बेचक, व्यापारी, माया, आकर्षण, पावर, शक्ति, दरकार, इच्छा, तिरस्कार, अपमान, विकल, व्याकुल, कृतार्थ, एहसानमंद, व्यापक, विस्तृत, अखिल, संपूर्ण, कुंठित, व्यर्थ, वंचित, रहित, पोषण, पालन, ओट, सहारा, परचेजिंग पावर, खरीदने की शक्ति, बेहया, बेशर्म, परिमित, सीमित, तृष्णा, लालसा या इच्छा, सनातन, शाश्वत, संकीर्ण, संकरा, खुशहाल, संपन्न, निर्मम, ममता रहित, विनाशक, विनाशकारी और पेशगी सामान के लिए अग्रिम पैसा देना। तो बच्चों, ये कुछ महत्वपूर्ण शब्द हैं जिनके अर्थ आपको पता होने चाहिए। इन अर्थों को जानने के पश्चात आपके लिए पाठ समझना बहुत आसान हो जाएगा। बच्चों, जब आप पाठ पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि उसमें कुछ शब्द अथवा वाक्यांशों का प्रयोग बार बार हुआ है। ये वाक्यांश अथवा शब्द पाठ की आत्मा है। यदि इन्हें पाठ से हटा दिया जाए तो पाठ के तो जैसे प्राण ही निकल जाएँगे। तो जानते हैं मुख्य बिंदु के रूप में उन वाक्यांशों एवं शब्दों को। परचेजिंग पावर, पैसों की शक्ति दिखाकर कुछ भी खरीदने का भाव रखना परचेजिंग पावर उपभोक्तावाद को ही बढ़ावा देती है। उपभोक्तावाद, बच्चों आप समझते होंगे, उपभोक्तावाद जो है खरीद फरोख्त को कहा जाता है जाता है। जिसके पास परचेजिंग पावर होती है, यानी खरीदने की शक्ति होती है या मनी की शक्ति होती है, वह उसके आधार पर अनावश्यक वस्तुओं को भी खरीद लेता है।
बाजार का जादू। आकर्षक तरीके से सजा हुआ बाजार का रूप लोगों को अपनी ओर आकर्षित करता है। इसका जादू भी कह सकते हैं। बाजार का जादू चढ़ने पर प्रभाव। बाजार के जादू से प्रभावित होकर अनावश्यक वस्तुओं की खरीदारी करना, उन्हें स्वयं के लिए आराम बढ़ाने वाली तथा अनिवार्य समझना। बच्चों, कई बार आप भी ऐसा कर चुके होंगे। कभी आप बाजार खरीदारी के लिए हों और वहां पर कुछ ऐसी वस्तु जो आपको बार बार आकर्षित करे तो आप उसको खरीद ले आते हैं, चाहे आप आपको उसकी जरूरत हो या ना हो। तो ऐसे में हम बाज, हम पर बाजार का जादू सिर चढ़ कर बोलता है। अब है बाजार का जादू उतरने पर प्रभाव। जब बाजार का जादू उतरता है तब अनावश्यक वस्तुओं की खरीदारी आरामदायक ना होकर खलल पैदा करने वाली प्रतीत होने लगती है। ऐसा होता है ना बच्चों कि जब हम जोश जोश में आकर या बाजार के जादू से प्रभावित होकर बहुत सी ऐसी चीजें ले आते हैं और घर आकर जब हमें एहसास होता है कि यह सब हमारे लिए अनावश्यक हैं, इनकी आवश्यकता थी ही नहीं या इन्हें बाद में भी लिया जा सकता था, तो यह सोचकर हमें फिर परेशानी होने लगती है। इसे कहते हैं बाजार का जादू उतरना। बाजारूपन, कपट को बढ़ावा देना ही बाजारू है। इसके बढ़ने से परस्पर सद्भावना में कमी आ जाती है। इससे मनुष्य आपस में भाई भाई, मित्र या पड़ोसी नहीं रह जाते। वे आपस में केवल ग्राहक और विक्रेता की तरह ही व्यवहार करते हैं। इसमें एक की हानि में दूसरे का लाभ दिखाई देता है। यानी इसमें हर व्यक्ति दूसरे को लूटने के प्रयास में होता है। जैसे आज की परिस्थितियां बन गई हैं। आज जब उत्पादन की मांग अधिक है तो ऐसे में उसे अंडरग्राउंड करके या उसके दाम बढ़ाकर लोगों को ठगा जा रहा है। इसे हम बाजारूपन कहते हैं। इससे समाज में अनैतिकता को बल मिलता है। बाजार की सार्थकता। अपनी जरूरत के अनुसार सामान खरीदने वाला ही बाजार को सार्थकता प्रदान कर सकता है। उसे पता होता है कि उसे कब, क्या और कितना खरीदना है। भगत जी इसी का एक उदाहरण है। बच्चों, जब आप पाठ में भगत जी का वर्णन पढ़ेंगे तो आपको पता लग, पता लगेगा कि भगत जी एक ऐसे व्यक्तित्व के धनी हैं जो अपनी जरूरत के हिसाब से ही बाजार जाते हैं और सामान खरीदते हैं। उन्हें बाजार का आकर्षण बिल्कुल भी अपनी ओर आकर्षित नहीं कर पाता है। वह बाजार में अपना छह आने का चूरन बेचने जाते हैं और जैसे आने का चूरन बिक जाता है, बाकी चूरन मुफ्त में ही बच्चों को बांट आते हैं और उसी छह आने से चूरन बनाने का सामान जैसे काला नमक, जीरा आदि खरीद कर ले आते हैं। तो ऐसे लोग ही।
बाज़ार को सार्थकता प्रदान करते हैं, यानी बाज़ार की जो उपयोगिता है, बाज़ार जिस मकसद से खोला गया है, उस मकसद को पूर्ण करते हैं। अगला हमारा वाक्यांश है, जीवन को श्रेष्ठता से जीने की कला। लेखक के अनुसार मनुष्य को अपने मन को नियंत्रित कर जीवन के सभी महत्वपूर्ण निर्णय सोच विचार कर लेने चाहिए। उनके अनुसार चूरन बेचने वाले भगत जी का जीवन एक आदर्श जीवन है। बच्चों, आप इस पाठ में पढ़ेंगे मन खाली होना, मन खाली ना होना, इस तरह के मन से संबंधित कुछ वाक्यांश। तो हम पहला पढ़ते हैं मन खाली होना, अर्थात मन में इच्छाओं का भरा होना। सुनने में लग रहे हैं ना विपरीत, विरोधाभास, खाली होना, और दूसरी तरफ़ हम कह रहे हैं इच्छाओं का भरा होना। जी हाँ, ऐसे में व्यक्ति बिना सोचे समझे बाज़ार के जादू से आकर्षित होकर बहुत सी बेकार की वस्तुएँ खरीद लेता है। मन खाली होना यानी मन खाली यानी इच्छाओं से भरा हुआ, कि उसमें हमारी इच्छाएँ भरी हुई हैं और जब तक मन में इच्छाएँ रहती हैं तब तक हमें संतुष्टि नहीं होती है। तो ऐसे में हम क्या करते हैं, बिना सोचे समझे बाज़ार के जादू से प्रभावित होकर बहुत सा अनावश्यक सामान खरीद लेते हैं। अब है मन खाली न होना, अर्थात मन में संतुष्टि या संतोष का भाव होना। है ना विरोधाभास वाली बात? मन खाली ना होना यानी संतोष का भाव होना। ऐसी स्थिति में व्यक्ति एक निश्चित सूची के अनुसार ही खरीदारी करता है, यानी बाजार जाने से पहले वह एक सूची तैयार कर लेता है और वहाँ जाकर उस सूची में लिखित सामग्री को ही खरीद कर लाता है। मन बंद होना अर्थात इच्छाओं का बिल्कुल समाप्त हो जाना। वैसे तो मनुष्य की इच्छाएँ कभी समाप्त नहीं होती, परंतु कभी-कभी ऐसे उदासी के क्षण आते हैं जब किसी भी चीज में हमारा मन नहीं लगता। ऐसी स्थिति को मन बंद होना कह सकते हैं। मन में नकार होना, ऐसी स्थिति में बाजार की, की हर वस्तु खराब और अनुपयोगी दिखती है। ऐसा व्यक्ति बाजार और समाज दोनों के विकास में बाधक होता है। ऐसी स्थिति में घर से बाहर जाने की इच्छा भी समाप्त हो जाती है। तो बच्चों, हमें मन को खाली का होना रखना या मन में खालीपन न होना या मन बंद होना वह स्थिति तक तो सही है, लेकिन मन में नकार नहीं आना चाहिए। मन में अगर नकार आ जाता है तो हम समाज से कट जाते हैं, हमारा एक अपना अलग दायरा बन जाता है और फिर हम अकेलेपन में या एकाकी जीवन जीने के लिए विवश हो जाते हैं। तो हमें इस परिस्थिति से अपने आप को बचाना है, क्योंकि ऐसी परिस्थिति वाला व्यक्ति न तो स्वयं के लिए उपयोगी होता है और न ही समाज के लिए।
बच्चों, अब हम पाठ में आए कुछ महत्वपूर्ण गद्यांश पढ़ते हैं और उनसे संबंधित प्रश्नोत्तर पर चर्चा करते हैं। तो पहला गद्यांश है, उनका आशय था कि यह पत्नी की महिमा है। उस महिमा का मैं कायल हूँ। आदिकाल से इस विषय में पति से पत्नी की ही प्रमुखता प्रमाणित है और यह व्यक्तित्व का प्रश्न नहीं, स्त्रीत्व का प्रश्न है। स्त्री माया ना जोड़े तो क्या मैं जोड़ूं? फिर भी सच सच है और वह यह है कि इस बात में पत्नी की ओट ली जाती है। मूल में एक और तत्व की महिमा सविशेष है, वह तत्व है मनी बैग, अर्थात पैसे की गर्मी या एनर्जी। पैसा पावर है, पर उसके सबूत में आसपास माल टाल न जमा हो तो क्या वह खाक पावर है? पैसे को देखने के लिए बैंक हिसाब देखिए, पर माल असबाब, मकान कोठी तो अनदेखे भी दिखते हैं। पैसे की उस परचेजिंग पावर के पावर का रस है, लेकिन नहीं, लोग संयमी भी होते हैं। वे फिजूल सामान को फिजूल समझते हैं, वे पैसा बहाते नहीं हैं और बुद्धिमान होते हैं। बुद्धि और संयम पूर्वक वह पैसे को जोड़ते जाते हैं। वह पैसे की पावर को इतना निश्चय समझते हैं कि उसके प्रयोग की परीक्षा उन्हें दरकार नहीं है। बस बस खुद पैसे के जुड़ा होने पर उनका मन गर्व से फूला रहता है। तो सुना आपने बच्चों, इस गद्यांश में एक मित्र के बारे में बताया गया है कि वह मित्र अपनी पत्नी के साथ बाजार खरीदारी के लिए गए और जब खरीदारी करके लौटे तो काफी सारे सामान के साथ लौटे। उनसे कहा कि यह सब क्या है, तो उन्होंने पत्नी का की ओर इशारा करते हुए बता दिया कि यह सब इनकी महिमा है। यानी उन्होंने अपना सारा परचेजिंग पावर का एक दिखावा जो था वो अपनी पत्नी पर मढ़ दिया कि इनकी वजह से मैं ये सब सामान ला पाया हूँ। यहाँ पर लेखक ये बताना चाहते हैं कि पत्नी की महिमा, क्योंकि शुरू से ही समाज में खरीदारी के लिए, साज संवार के लिए, श्रृंगार के लिए पत्नी को ही महत्व दिया जाता है। यही माना जाता है कि अगर शॉपिंग करनी है तो पत्नी ही करती हैं, श्रृंगार करती हैं तो पत्नी ही करती हैं, अधिक श्रृंगार में अधिक समय लेती हैं तो पत्नी ही करती हैं। तो वर्णन करते हुए बोला कि यह पत्नी की महिमा है और क्योंकि मैं उसका पति हूँ तो मैं उस महिमा का कायल हूँ, यानी मैं उसका प्रशंसक हूँ। और बहुत समय से, आदिकाल यानी बहुत समय से यह चला आ रहा है। और यहाँ पर व्यक्तित्व का प्रश्न नहीं बल्कि स्त्रीत्व का प्रश्न है, यानी स्त्री की महिमा का गुणगान है, तो इसीलिए यही प्रमुख है। और फिर, और फिर आगे ये भी बताया गया कि अगर स्त्री माया ना जोड़े, यानी स्त्री जो है वो घर की लक्ष्मी मानी जाती है, और अगर वो माया यानी सात सामान न जोड़े तो फिर क्या लेखक जोड़ेंगे? तो इस तरह से उन्होंने अपनी पत्नी का सहारा लेते हुए, पत्नी का सहारा लेते हुए अपने उस खरीदारी की या परचेजिंग पावर की शक्ति को छुपाने का प्रयास किया।
आगे कवि लेखक ने इसमें यह भी बताया है कि पैसा पावर है और उसके सबूत में कुछ लोग बहुत सारा सामान इकट्ठा कर लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें इकट्ठे कर लेते हैं और उन्हें लगता है कि नहीं, ये पावर है, ये तो दिखनी चाहिए। पर लेखक का ये मानना है कि पैसा अगर पावर है तो उसके लिए उसके सबूत में चीज़ें इकट्ठा कर इकट्ठा कर लेना या उसको दिखाना जो है, यह सब बेकार की अगर पैसा देखना ही है तो बैंक में देख सकते हैं, बैंक उसमें जो उनका हिसाब किताब है वो देख सकते हैं, क्योंकि ये कोठी मकान आदि ये सब तो बाहर से ही दिखते हैं। और उस परचेजिंग पावर को दिखा करके अपनी पावर की शक्ति लेना कोई अच्छी बात नहीं है। आगे लेखक ने यह भी बताया कि कुछ लोग संयमी भी होते हैं, यानी उनके अंदर कंट्रोल नियंत्रण होता है, वे फिजूल सामान को फिजूल ही समझते हैं, वो व्यर्थ में पैसा नहीं बहाते हैं और बुद्धि और संयम से काम लेते हैं, वो पैसे को जोड़ते हैं, पैसे की पावर को वो ये समझते हैं कि उसके प्रयोग की परीक्षा जो है उन्हें ज़रूरी नहीं है। पैसा मतलब खर्च करके सामान खरीद कर दिखाना ही पैसे की पावर दिखाना नहीं है, उन्हें लगता है कि बस पैसा जोड़ के रखो वही पैसे की पावर है। तो अब हम इससे संबंधित प्रश्नों पर ध्यान देते हैं। पहला प्रश्न है, लेखक के अनुसार पत्नी की महिमा का क्या कारण है? आदिकाल से स्त्री को महत्वपूर्ण माना गया है। स्त्री की, स्त्री ही महिमा है और इस महिमा का प्रशंसक उसका पति है, वही इसकी प्रमुखता को प्रमाणित कर रहा है। प्रश्न दो, सामान्य लोग अपनी पावर का प्रदर्शन किस तरह करते हैं? उत्तर, सामान्य लोग पैसे को अपनी पावर समझते हैं। वह पावर का प्रदर्शन करना ही अपनी प्रतिष्ठा समझते हैं। अपने आसपास मालटाल, कोठी मकान खड़ा कर इसका प्रदर्शन करते हैं। प्रश्न तीन, आपके अनुसार स्त्री की आड़ में किस सच को छुपाया जा रहा है? उत्तर, स्त्री की आड़ में यह सच छुपाया जा रहा है कि इन महाशय के पास भरा हुआ मनी बैग है, पैसे की गर्मी है और ये इस गर्मी से अपनी एनर्जी साबित करने के लिए स्त्री को फिजूल खर्च करने देते हैं। प्रश्न चार, सामान्यतः संयमी व्यक्ति क्या करते हैं? उत्तर, संयमी लोग परचेजिंग पावर के नाम पर अपनी शान नहीं दिखाते। वे धन को जोड़कर बुद्धि और संयम से अपनी पावर बनाते हैं। वे प्रसन्न रहते हैं और फिजूल खर्च नहीं करते। गद्यांश दो, मैंने मन में कहा, ठीक, बाजार आमंत्रित करता है कि आओ मुझे लूटो और लूटो, सब भूल जाओ, मुझे देखो, मेरा रूप और किसके लिए है, मैं तुम्हारे लिए हूँ। नहीं कुछ चाहते हो तो भी देखने में क्या हर्ज है, अजी आओ भी। इस आमंत्रण में यह खूबी है कि आग्रह नहीं है, आग्रह तिरस्कार जगाता है, लेकिन ऊँचे बाजार का आमंत्रण मूक होता है और उससे चाह जगती है। चाह मतलब अभाव। चौक बाजार में खड़े होकर आदमी को लगने लगता है कि उसके अपने आसपास काफी नहीं है, और चाहिए, चाहिए और चाहिए, मेरे यहाँ कितना परिमित है और यहाँ कितना अतुलित है, ओह कोई अपने को न जाने तो बाज़ार का यह चौक उसे कामना से विकल बना छोड़े। विकल क्यों? पागल, असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल कर मनुष्य को सदा के लिए यह बेकार बना डाल सकता है। तो बच्चों, आपने ये सुना गद्यांश। इसमें दो तरह के बाज़ार के विषय में बताया गया है। एक वह बाज़ार जो पटरियों पर या बाहर खुले में लगा होता है और एक बाज़ार है ऊँची ऊँची इमारतों में बना मॉल वाला बाज़ार। दोनों बाज़ार के बारे में लेखक कहते हैं कि जो बाहर बाहर पटरियों पर या खुले में लगा होता है, वो ऐसा सजा होता है और ऐसा लगता है जैसे वो लोगों को आमंत्रित कर रहा है और कहता है, आओ मुझे लूटो और लूटो। और अपनी ओर आकर्षित करते हुए ऐसा दिखाता है जैसे सिर्फ़ मैं ही हूँ, मुझे ही देखो, मेरा रूप सिर्फ़ तुम्हारे लिए है। तुम्हारे देखने से, तुम्हारे चाहने से ही मेरा रूप जो है वो सार्थक होगा। और अगर कुछ नहीं भी लेना है तो कोई बात नहीं, तुम देखो, देखने में क्या हर्ज है, अजी आओ भी। और इस आमंत्रण में यह खूबी है कि इसमें आग्रह नहीं है। आग्रह मतलब कि ज़बरदस्ती नहीं है। आग्रह तो क्योंकि तिरस्कार जगाता है, क्योंकि अगर कहीं पर किसी काम को हमें ज़बरदस्ती करने के लिए कहा जाता है तो वहाँ हमें, हमारे मन में उसके लिए घृणा का भाव आ जाता है। यही बात इस बाज़ार के संबंध में भी है। यह खुला बाज़ार है, यह खुले रूप से लोगों को आमंत्रित कर रहा है, लेकिन उनसे आग्रह नहीं कर रहा है, उन्हें ज़बरदस्ती नहीं कह रहा है कि तुम यह चीज़। दूसरी तरफ़ ऊँचे बाज़ार का आमंत्रण है। ऊँचा बाज़ार यानी मॉल का बाज़ार, वो भी सजा संवरा है, लेकिन वह मूक होता है। वहाँ पर किसी भी तरह की आवाज़ नहीं होती है। वहाँ पर लोग अपने आप ही सौंदर्य को देखकर उससे आकर्षित होकर खींचे चले जाते हैं और उस उस सौंदर्य को देखकर, उस मौन आमंत्रण को देखकर लोगों के मन में चाह जगती है, इच्छा जगती है। और इच्छा का मतलब होता है अभाव, क्योंकि मन में अगर इच्छा जगी है इसका मतलब हमारा मन खाली है, हम ना चाहते हुए भी वो चीज खरीद सकते हैं। और फिर तब ऐसी जगह पर खड़े पर खड़े होकर इंसान को लगने लगता है कि उसके अपने पास जो कुछ भी है वह बहुत कुछ नहीं है, वह काफी नहीं है, उसे और चाहिए। और उसके भीतर वो लालसा, तृष्णा, प्यास, भूख और चाहने की भूख जो है वो बढ़ती जाती है। और उसे लगने लगता है कि यहाँ कितना ज्यादा है, कितना ज्यादा है और मेरे पास कितना कम है। उसे अपने आप से घृणा होने लगती है। और ऐसी स्थिति में यदि कोई अपने को ना जाने तो यह मौन आमंत्रण वाला बाजार तो ऐसे व्यक्ति को व्याकुल करके पागल बना छोड़े। यानी इस तरह का जो आमंत्रण है वो वो इंसान को उसके अंदर चाह जगाकर उसे पागल तक बना सकता है। इससे मनुष्य में असंतोष का भाव आ जाता है, उसे लगने लगता है मेरे पास कुछ भी नहीं है। तृष्णा, एक तरह की प्यास जगने लगती है और ईर्ष्या से घायल, और ईर्ष्या यानी उसके अंदर एक जलन का भाव आ जाता है कि यहाँ कितना कुछ है और मेरे पास कुछ नहीं है।
इससे घायल, इन भावों से घायल होकर मनुष्य जो है हमेशा के लिए बेकार हो सकता है। तो आपने इस गद्यांश में समझा कि दो तरह के बाजार हैं। एक बाजार में खुला आमंत्रण है जो अपने सौंदर्य से लोगों को अपनी ओर आकर्षित कर रहा है, और दूसरा बाजार है जिसमें मौन आनंद आमंत्रण है, मूक आमंत्रण है, जो जोर जोर से किसी को नहीं बुला रहा है, लेकिन अपनी सजावट से लोगों को अनायास ही आकर्षित कर रहा है और लोगों के मन में तृष्णा, ईर्ष्या, असंतोष जैसे भाव पैदा कर रहा है। तो अब हम इसके प्रश्नोत्तर पर चर्चा करते हैं। पहला प्रश्न है, कवि की कल्पना के अनुसार अनुसार माफ कीजिएगा, लेखक की कल्पना के अनुसार गद्यांश के आरंभ में कौन किससे और क्या कह रहा है? उत्तर, गद्यांश के आरंभ में बाजार ग्राहक से कह रहा है कि आप मुझे लूटो, सब भूल जाओ, मुझे देखो, मेरा रूप और किसके लिए है, मैं तुम्हारे लिए ही हूँ। प्रश्न दो, चाह का मतलब अभाव क्यों कहा गया है? उत्तर, चाह का अर्थ है इच्छा, जो बाजार के मूक आमंत्रण से हमें अपनी ओर आकर्षित करती है और हम भीतर से महसूस करके सोचते हैं कि कितना अधिक है यहाँ और मेरे यहाँ कितना कम है, इसलिए अर्थात अभाव कहा गया है। प्रश्न तीन, बाजार आदमी की सोच को बदल देता है, गद्यांश के आधार पर स्पष्ट कीजिए। उत्तर, आदमी जब बाजार में आता है तो वहां की चकाचौंध से प्रभावित हुए बिना नहीं रह पाता है। बाजार में अपरिमित फैली वस्तुएं देख वह सोचता है कि उसके पास कितना कम है। इस प्रकार बाजार उसकी सोच में बदलाव ला देता है। प्रश्न चार, बाजार के चौक के बारे में क्या बताया गया है? उत्तर, बाजार का चौक हमें विकल व पागल कर सकता है। असंतोष, तृष्णा और ईर्ष्या से घायल मनुष्य को सदा के लिए बेकार कर देता है। तो बच्चों, ये अपने प्रश्नोत्तर जाने। अब हम इसका एक महत्वपूर्ण गद्यांश और पढ़ते हैं और फिर उसके प्रश्नोत्तर पर चर्चा करेंगे। तो गद्यांश इस प्रकार है, बाजार में जादू है, वह जादू आंख की राह काम करता है, वह रूप का जादू है, पर जैसे चुंबक का जादू लोहे पर ही चलता है, वैसे ही जादू की भी मर्यादा है। जेब भरी हो और मन खाली हो, ऐसी हालत में जादू का असर खूब होता है। जेब खाली पर मन भरा ना हो तो भी जादू चल जाएगा। मन खाली है तो बाजार की अनेकानेक चीजों का निमंत्रण उस तक पहुंच जाएगा। कहीं हुई उस वक्त जेब भरी, तब तो फिर वह मन किसकी मानने वाला है। मालूम होता है यह भी लूं वह भी लूं, सभी सामान जरूरी और आराम को बढ़ाने वाला मालूम होता है। पर यह सब जादू का असर है। जादू की सवारी उतरी कि पता चलता है कि फैंसी चीजों की बहुतायत आराम में मदद नहीं देती, बल्कि खलल ही डालती है।
प्रश्न एक, बाज़ार के जादू को रूप का जादू क्यों कहा गया है? उत्तर, बाज़ार का रूप बड़ा आकर्षक होता है। वहाँ मन को लुभाने के लिए वस्तुओं को आकर्षक तरीके से सजाया जाता है। उस रूप को देखकर मनुष्य उसकी तरफ़ खींचा चला जाता है, इसलिए बाज़ार के जादू को रूप का जादू कहा गया है। प्रश्न दो, बाज़ार का जादू किस तरह के व्यक्तियों पर अधिक असर करता है? उत्तर, बाज़ार का जादू उन लोगों पर अधिक असर करता है जिनका मन खाली होता है, परंतु जेबें भरी होती हैं। दूसरे, खाली जेब व अधूरे भरे मन पर भी बाज़ार का जादू चलता है। ऐसे व्यक्ति अपनी शक्ति दिखाने के लिए गैर ज़रूरी वस्तुएँ भी खरीदते हैं। प्रश्न तीन, मन खाली होने से क्या अभिप्राय है? यह खालीपन बाजारवाद को कैसे बढ़ावा देता है? उत्तर, मन खाली होने से अभिप्राय है मन में किसी निश्चित इच्छा या ज़रूरत का न होना। ऐसी स्थिति में आकर्षण के वशीभूत वशीभूत होकर ग्राहक बाज़ार से गैर ज़रूरी वस्तुएँ खरीदता है, इससे बाजारवाद को बढ़ावा मिलता है। प्रश्न चार, आज का उपभोक्ता जेब खाली होने पर भी खरीदारी करता है। यह समाज की किस प्रवृत्ति की ओर संकेत करता है और आप ऐसा क्यों मानते हैं? उत्तर, आज का उपभोक्ता जेब खाली होने पर भी खरीदारी करता है। यह समाज की अंध उपभोक्तावादी प्रवृत्ति की ओर संकेत करता है। ऐसे व्यक्ति दिखावे के चक्कर में ऐसा करते हैं। वे अधिक सुख की चाह तथा अपनी धाक जमाने के लिए गैर ज़रूरी उत्पादों को खरीदते हैं। तो बच्चों, आज की कक्षा के लिए बस इतना ही। अगली कक्षा में हम जानेंगे पाठ से संबंधित कुछ संक्षिप्त प्रश्नोत्तर और कुछ अन्य गद्यांश पर भी हम चर्चा करेंगे तथा अभ्यास हेतु कार्य पर भी हम अपनी दृष्टि डालेंगे और उन प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।